Hello friends, welcome to Tips India. मैं सतीश कुमार और आज मैं डिस्कस करने वाला हूं सर्कुलर मोशन का अगला पार्ट बैंकिंग ऑफ रोड्स के बारे में। जैसा कि आप जानते हो कि बैंकिंग ऑफ रोड्स एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें किसी भी रोड का एक साइड का या आउटर साइड की जो एज है उसको थोड़ी सी उठा देते हैं बजाय के इनर साइड की एज के। तो इसे हम ऐसे देख सकते हैं या इसकी डेफिनेशन आप लिख लो कि the banking of roads is the process of raising outer edge of raising outer edge of road over its inner edge through a certain angle. ठीक है, तो मतलब ये कुछ ऐसा अपने पास सर्कुलर कुछ ट्रैक है, रोड है और कोई गाड़ी इस पर चल रही है वी वेलोसिटी से। तो ये जो रोड है इसको अगर मैं थोड़ा सा थ्री डी में देखने की कोशिश करूं तो कुछ ऐसा होगा। और ये जो आपकी गाड़ी है ये गाड़ी कुछ ऐसे है, ठीक है, ऐसा है। तो जैसे ये टर्न कर रही है किसी वेलोसिटी we से, तो ये इस, इस रोड का जो आउटर एज है, ये एज, ये एज ये थोड़ी सी उठी हुई होगी और ये एज जो है ये थोड़ी सी नीचे होगी और गाड़ी आपकी किसी एंगल पे झुकी हुई होगी और वो जो एंगल है वो एंगल हम यहां से थीटा ले लेते हैं। ठीक है, ये एंगल है थीटा। तो यहां से आपको पता है कि जब मैं इस गाड़ी का एफबीडी बनाऊंगा तो उसका एफबीडी कुछ ऐसे बनेगा। थोड़ा सा इसको, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूं। यहां से ये कुछ एफबीडी बनेगा, कुछ ये, ठीक है, ये कुछ एफबीडी बनेगा और ये आपकी होगी कार या कोई गाड़ी। ठीक है, तो इसका जो नीचे की तरफ होगा वो होगा एमजी। ठीक है, ये जो फोर्स लगेगा ये एमजी होगा, ये कोई एंगल थीटा है इसका। तो यहां से अगर इस गाड़ी का मास एम है तो नीचे की तरफ फोर्स लगेगा एमजी। और आपको पता है कि इसकी भी दो कंडीशन होंगी और जो दो कंडीशन होंगी वो ये होंगी कि फर्स्ट कंडीशन तो मैं ये ले सकता हूं कि when, when body tends to slide downward, when body tends to slide downward, downward, ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये बॉडी जो है या ये जो कार है ये नीचे की तरफ आने की कोशिश करती है। तो नीचे की तरफ जब आने की कोशिश करेगी इसका मतलब कुछ ऐसा होना चाहिए कि अगर आपको ट्रैक पर सही चलना है और ये गाड़ी आपकी नीचे आने की कोशिश करेगी तो कुछ ऐसा फोर्स लगना चाहिए जो इसको मेंटेन करके रखे। और आपको पता है कि जब गाड़ी नीचे की तरफ आने की कोशिश करेगी तो ऊपर की तरफ एक फोर्स लगेगा इस पर, और वो फोर्स कौन सा होगा, फ्रिक्शन फोर्स। ठीक है, आप थोड़ी देर के लिए भूल जाओ कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स या सेंट्रीपिटल फोर्स, ऐसा कुछ आपको नहीं याद रखना। सिर्फ आपको ये रखना है कि जब ये बॉडी है ये नीचे की तरफ आने की कोशिश करेगी तो इसके जस्ट अपोजिट साइड में फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। ठीक है, तो इस फ्रिक्शन फोर्स को हम दो कंपोनेंट में डिवाइड करते हैं और आपको पता है कि ये जो है इस साइड, ठीक है, इसका इस साइड एक कंपोनेंट होगा, और क्योंकि ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, तो इसको मैं लिख सकता हूं कि एफ कोस थीटा, और इसका जो ऊपर की तरफ कंपोनेंट होगा इसको मैं लिख सकता हूं एफ साइन थीटा, ठीक है। और यहां से ये जो है नॉर्मल रिएक्शन वो कैसा होगा इस पर, कुछ ऐसे नॉर्मल रिएक्शन, इसको भी जब मैं कंपोनेंट में डिवाइड करूंगा तो कुछ ऐसा हो जाएगा ये। और आपको पता है कि ये जो एंगल होगा ये कितना होगा, थीटा, ठीक है। तो यहां से इस कंपोनेंट को हम बोल सकते हैं N sine theta, N sine theta, और इस कंपोनेंट को एन कोस थीटा। ये जो कंपोनेंट है आपका इसको आप बोल सकते हो एन कोस थीटा, ठीक है, इस कंपोनेंट को। तो यहां से अब अपने पास डायग्राम में एफईडी हमने बना लिया है, तो इससे हम इसका थोड़ा सा सोल्यूशन करके देखते हैं। और यहां से मैं ये बोल सकता हूं कि जो एन कोस थीटा है, एन कोस थीटा है वो, और ऊपर की तरफ जो फोर्स है दूसरा, ये एन कोस थीटा है, ये है एफ साइन थीटा। एफ का मतलब यहां से मैं फ्रिक्शन ले रहा हूं, एफ का मतलब फ्रिक्शन है, तो प्लस एफ साइन थीटा जो होगा वो एम जी के बराबर है, ठीक है। और यहां से जो अगला है अपना वो ये है कि जो एन साइन थीटा है उसमें से, ये जो एन साइन थीटा है इसमें से एफ कोस थीटा में जब मैं माइनस करूंगा तो नेट फोर्स आ जाएगा अपने पास। क्यों? क्योंकि ये बॉडी क्या कर रही है, डाउनवर्ड आने की कोशिश करती है, तो इसका मतलब कुछ फोर्स हम इस फोर्स में से इस फोर्स को माइनस कर सकते हैं। तो हम ये करते हैं कि N sine theta minus F cos theta is equal to net force M A होता है, और एम ए का मतलब एम और ए कौन सा है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, क्योंकि सर्कुलर मोशन है और सर्कुलर मोशन में आपको पता होगा कि अंदर की साइड जो एक्सेलरेशन होता है वो कौन सा होता है, एसी, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो यहां से एम ए, तो एम ए की जगह मैं क्या लिख सकता हूं, वी स्क्वायर बाई आर, ठीक है। तो यहां से ये जो दो इक्वेशन अपनी बनी है, इन दोनों इक्वेशंस में से आप यहां से ऐसा कर सकते हो कि एन जो है, एन इसमें से एन, एन को आप कॉमन ले सकते हो यहां से, और जब आप एन को कॉमन लोगे तो यहां से आपके पास आएगा कि N cos theta plus mu sine theta और ये हो जाएगा इक्वल टू एम जी, ठीक। तो यहां से एन इससे, ठीक है, ये आया यहाँ से ये, और अगर मैं इस इक्वेशन को देखता हूँ तो अपने पास क्या आने वाला है, N into sine theta minus mu cos theta और is equal to M V square by R, ठीक है, यहाँ से। और, अ, ये आपको पता है कि जो जब वेलोसिटी है, वेलोसिटी मैं यहाँ से ये बोल सकता हूँ कि यहाँ मैं लिख देता हूँ कि when v is equal to minimum, ठीक है, और ये जो एफ है, एफ फ्रिक्शन, इसकी जगह क्या होता है आपको पता होगा, म्यू इंटू एन होता है, ठीक। तो यहाँ से म्यू इंटू एन मैं जब एफ की जगह रखता हूँ तो म्यू इंटू एन होगा, तो एन यहाँ से मैं कॉमन ले लेता हूँ, तो एन यहाँ से कॉमन लेने के बाद cos theta plus mu sine theta, और यहाँ से एन कॉमन लिया तो sine theta minus mu cos theta is equal to M V square by R. तो जब हम इन दोनों इक्वेशंस को सोल्व करेंगे, या इक्वेशन फर्स्ट या सेकंड मान लो, इन दोनों इक्वेशंस को जब हम सोल्व करेंगे, या मैं ये कहूँ कि, अ, divide second by one, divide equation two by one, तो क्या होगा, जो आंसर निकल के आएगा वो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ, और आपको ये निकाल लेना है मैथमेटिकली, ठीक है। तो यहाँ से ये हो जाएगा आपका V minimum is equal to R G tan theta minus mu divide by one plus mu tan theta. तो ये जो वेलोसिटी है ये वो कम से कम वेलोसिटी है या वो मिनिमम वेलोसिटी है जिस वेलोसिटी पर आप किसी झुके हुए रोड पर किसी गाड़ी को चला सकते हो, ठीक। तो यहाँ से जो अगला अपना केस है वो ये है कि केस नंबर सेकंड लिख लेते हैं, वो ये है कि when body tends to slide upward, ये सेकंड केस है, ठीक है, when body tends to slide upward. तो इसमें क्या होगा, जब बॉडी यहाँ से, अ, ये मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ से डायग्राम यही रहेगा अपना, लेकिन इसमें क्या कर रही है बॉडी ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करेगी। तो ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करेगी तो इस पर जो फ्रिक्शन फोर्स है वो कैसे लगेगा, इस साइड डाउनवर्ड। तो यानी यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा जूम करके देख लेता हूँ कि अगर ये एंगल थीटा है, ये आपकी गाड़ी है, तो जब ये ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करे तो इसका मतलब फ्रिक्शन फोर्स इस साइड लगेगा कुछ एफ, ये इसका क्या होगा एम जी, नीचे की तरफ, और ये इसका नॉर्मल रिएक्शन होगा एन, ठीक। तो यहाँ से इसके मैं कंपोनेंट कर सकता हूँ, तो कंपोनेंट करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से इसके कंपोनेंट करेंगे तो ये जो हो जाएगा ऊपर की तरफ ये और ये, तो ये जो एंगल है ये कितना है, ये एंगल आपका थीटा है, तो ये थीटा है तो इसको मैं लिख सकता हूं कि एन कोस थीटा, ये हो जाएगा एन साइन थीटा, ठीक है। तो यहां से इस फ्रिक्शन वाले, ये जो फ्रिक्शन फोर्स है इसके भी दो कंपोनेंट करें और इसके दो कंपोनेंट करेंगे तो क्या होगा, एक कंपोनेंट इधर हो जाएगा, एक कंपोनेंट इधर हो जाएगा। तो यहां से इसके भी दो कंपोनेंट करते हैं, ये और एक ये, ठीक है, ये और ये। अब आपको पता है कि इसका ये जो एंगल है ये कितना है, थीटा, क्योंकि ये, ये एंगल थीटा है। तो यहां से आप इसको बोल सकते हो कि एफ कोस थीटा और इसको आप बोल सकते हो एफ साइन थीटा, ठीक है। तो यहां से हम इस फ्री बॉडी डायग्राम से हमने बैलेंस कर दिए इसके फोर्स वगैरह सब टोटल। तो यहां से हम इसके लिए भी एक इक्वेशन बना सकते हैं और बोल सकते हैं कि N cos theta is equal to M G plus F sine theta. यहां से देख लो एन कोस थीटा और नीचे की तरफ कौन कौन से फोर्स है, ये और ये है, equal to this plus this, ठीक। तो यहां से मैं इसे ये भी लिख सकता हूं कि N sine theta plus F cos theta equal to M V square by R. देखिए एन साइन थीटा है, एन साइन थीटा और F cos theta, F cos theta, it means जो टोटल फोर्स लगा हुआ है वो इस साइड है, लेफ्ट साइड में। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो टोटल फोर्स है वो इक्वल टू होता है एम ए, और यहाँ से ए क्या है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, तो वी स्क्वायर बाई आर कर दिया हमने यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से एक इक्वेशन तो हम ये बना सकते हैं, और जो इससे अगली है वो हम ये कर सकते हैं कि एन कोस थीटा, या इसी को हम दोबारा से ये बोल सकते हैं इस इक्वेशन को कि N cos theta minus F sine theta is equal to M G, ठीक है। तो ये दोनों इक्वेशन है। आप इन्हीं इक्वेशन के लिए ये भी बोल सकते हो कि वेलोसिटी या v is equal to v maximum आप ये बोल सकते हो, और आप ये भी बोल सकते हो यहां से कि जो फ्रिक्शन है वो किसके बराबर होता है, म्यू एन के बराबर, ठीक। तो यहां से हम जब एफ की जगह म्यू एन लिखेंगे यहां और यहां, तो यहां से हम एन कॉमन ले सकते हैं, और कॉमन लेने के बाद अपने पास क्या आएगा, N sine theta plus mu cos theta is equal to M V square by R. एक तो इक्वेशन ये हो गई, ठीक है, यहाँ से ये इक्वेशन है। और अगर आप इसके लिए देखते हो तो इक्वेशन क्या बनेगी, इसके लिए बनेगी कि एन आपने कॉमन ले लिया और यहाँ से एन कॉमन लेने के बाद cos theta minus mu sine theta, ठीक है, और इक्वल टू क्या आ गया यहाँ से एम जी। जब आप इन दोनों को डिवाइड करोगे इस और इस इक्वेशन को तो जो रिजल्ट आएगा आपका वो आ जाएगा वी मैक्सिमम आपके पास मिलेगी root R G tan theta plus mu और बाई है one minus mu tan theta. तो ये दोनों आपको, ये जो दोनों रिजल्ट हैं या जो ये जो दोनों फॉर्मूले हैं ये आपको याद रखने हैं, ये और ये। ये किसके लिए है, when body tends to slide upward, और ये है when body tends to slide downward, ठीक, इन दोनों के लिए है ये, ये दोनों फॉर्मूले। तो यहाँ से एक थर्ड चीज और बनती है कि अभी तक हमने जो दोनों केस लिए हैं इसमें कहीं ना कहीं फ्रिक्शन जरूर है, लेकिन अब अगर मैं ये कहूँ कि banking of road में ही मैं ये कहूँ कि रोड जो है वो स्मूथ है, उसमें कोई फ्रिक्शन नहीं है, तो ऐसी वेलोसिटी हमें पता करनी है कि उस वेलोसिटी पर मतलब स्मूथ होते हुए भी हम आराम से गाड़ी चला सकते हैं उस वेलोसिटी पर। वो कम से कम आइडियल वेलोसिटी हमें पता करनी है जिस वेलोसिटी पर हम स्मूथ रोड पर भी गाड़ी चला सकते हैं। तो उसके लिए हम ये बोल सकते हैं, या हम ये भी बोल सकते हैं कि भाई आइडियल वेलोसिटी हमें निकालनी है। तो आइडियल वेलोसिटी क्या होगी ये आप देख लो। आइडियल वेलोसिटी, आइडियल वेलोसिटी तो ये होनी चाहिए कि रोड स्मूथ है, कोई फ्रिक्शन नहीं है और उसके बावजूद भी हम गाड़ी को चला सकते हैं किसी स्पीड पर। तो इसके लिए जो banking of road में जो फ्री बॉडी डायग्राम बनेगा गाड़ी का वो कुछ ऐसा होगा कि नीचे की तरफ अगर इसका मास एम है तो नीचे की तरफ फोर्स लगेगा एम जी, एंगल है ये थीटा, ठीक है, तो और ये लगेगा आपके पास नॉर्मल रिएक्शन। तो इसके भी दो कंपोनेंट आप करो यहाँ से, तो ये हो गया एंगल थीटा और थीटा एंगल हो गया तो ये हो गया एन कोस थीटा और ये हो गया आपके पास एन साइन थीटा, ठीक है। तो यहाँ से हम ये डायरेक्ट बोल सकते हैं कि N cos theta is equal to M G, N cos theta is equal to M G, ठीक है, ऊपर और नीचे वाली फोर्स इज इक्वल है। और इसके बाद एन साइन थीटा, ये वाला एन साइन थीटा क्या है, नेट फोर्स है टुवर्ड लेफ्ट साइड, तो हम ये बोल सकते हैं कि इस N sine theta is equal to M A, और एम ए क्या होगा, एम इंटू ए क्या होगा, वी स्क्वायर बाई आर।
ठीक है, यहाँ से हम ये बोल सकते हैं कि जो नॉर्मल रिएक्शन है एन, वो कितना आएगा अपने पास, M G by cos theta. यहाँ से अगर मैं एम निकालता हूं तो क्या आ जाएगा, M G by cos theta. और या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो कि इस साइड अगर मैं साइन थीटा करता हूं तो इस साइड भी मैं साइन थीटा कर देता हूं। तो यहां से देखो एन साइन थीटा और साइन थीटा, यहां से हम ये बोल सकते हैं कि N sine theta is equal to क्या आ गया, M V square by R. तो यहां से मैं ये बोल सकता हूं कि एम जी और sine theta by cos theta क्या हो जाता है, tan theta is equal to M V square by R. ठीक है, तो यहां से एम से एम कैंसिल हो जाएगा और यह, ये जो आपका, अ, इक्वेशन बनेगी अगली वो ये हो जाएगी V square is equal to R G tan theta. और यहां से जो वेलोसिटी आई वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी आपके पास v is equal to root R G tan theta. ये वो आइडियल वेलोसिटी है जिस वेलोसिटी पर आप banking of road में भी अगर विदाउट फ्रिक्शन आप गाड़ी चला सकते हो। ये जो वेलोसिटी है वो ऐसी वेलोसिटी है जिस वेलोसिटी पर आप स्मूथ रोड पर भी गाड़ी चला सकते हो, अगर वो रोड किसी एंगल थीटा पर इंक्लाइंड है या झुका हुआ है तो भी आप इस वेलोसिटी से गाड़ी चला सकते हो। ठीक है, तो ये आपके लिए जो banking of road था उसके लिए तीनों केस थे। पहला केस आप पढ़ चुके हो, दूसरा पढ़ चुके हो, और जो थर्ड है वो आइडियल वेलोसिटी का है, और ये भी आपने देख लिया है। तीनों फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। हर टाइप के न्यूमेरिकल में आप इसको कर सकते हो। अगर आपने ये थ्योरी की है तो कोई भी बुक उठा लेना, हर टाइप के न्यूमेरिकल आप आराम से कर सकते हो। ठीक है।